नमस्कार साथियों, आप सभी का Success Tree हिमाचल के इस बेहतरीन मंच पर बहुत बहुत स्वागत। और मैं योगेश आप सबका स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं आप सबकी तैयारियां बहुत अच्छी चल रही होंगी। ये जो नया वर्ष जो आ चुका है दोस्तों, दूसरा दिन है, आपने बहुत सारा दोस्तों अपने अंदर मंथन किया होगा, रेजोल्यूशन लिए होंगे कि इस साल सरकारी नौकरी अपनी जिंदगी में जो करियर है इस साल में हमें जरूर ही बना लेना है। और जो भी आपने टारगेट रखे हैं उसके लिए Success Tree हिमाचल की तरफ से, मेरी तरफ से जो है आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं और अच्छी सेहत की शुभकामनाएं भी मैं दे रहा हूं आपको और अच्छी पढ़ाई की भी। तो दोस्तों इसी के साथ आज का सेशन जो है वो शुरू करेंगे। और यहां पर जो है आगे बढ़ने से पहले जो है मुझे लगता है कि बच्चों को कोई समस्या तो नहीं हो रही है दोस्तों, जो है कुछ इंटरनेट प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है, एक बार जल्दी से बता दें, ठीक है। और जो है यहां पर हाँ जी, तो दोस्तों यहां पर आगे बढ़ने से पहले सेशन को एक बार शेयर और लाइक भी जरूर कर दें। और यहां पर जो है आ, कुछ समस्याएं, ऐसा मुझे लग रहा है कुछ समस्याएं तो नहीं है, चलिए बहुत बढ़िया, सब कुछ अच्छा है। तो भाई आज सबसे पहले तो आप, मैं आपको बताऊं, आप मेरे से कुछ प्रश्न पूछ सकते हैं कि सर आज क्लास पांच सात मिनट लेट कैसे हुई, सात आठ मिनट से आप वेट कर रहे होंगे, उसके बारे में मैं अभी आपको बताऊंगा। लेकिन क्लास की शुरुआत नए साल में दोस्तों हर रोज अब एक, एक कोट से किया करेंगे, एक विचार से किया करेंगे। और दोस्तों आज का जो विचार है वो है अब्दुल कलाम जी से जुड़ा हुआ, जिन्होंने एक बार कहा था, उम्र थका नहीं सकती, ठोकरें गिरा नहीं सकती। उम्र गिरा नहीं सकती, ठोकरें गिरा नहीं सकती, अगर जिद हो जीतने की तो हार भी हमें, तो हार भी हमें हरा नहीं सकती। तो ये दोस्तों लाइंस जो हैं ये एपीजे अब्दुल कलाम साहब की हैं, जिनकी पूरी जिंदगी सिर्फ भारत के लिए ही नहीं पूरी दुनिया के लिए एक प्रेरणा का जो है दोस्तों स्तोत्र है। तो शुरू करेंगे आज का सेशन। लेकिन भाई आपको पहली न्यूज बताने से पहले पहले बताऊंगा आज लेट क्यों हुआ, क्योंकि सड़कों पर, कई सड़कों पर दोस्तों, जिनमें से मैं भी एक सड़क पर चलाया, वहां पर काफी ज्यादा भीड़ थी और काफी ज्यादा जो है जाम था। और थोड़े समय बाद पता लगा, और वो जो जाम है दोस्तों इसलिए था क्योंकि वहां पर पेट्रोल पंप पर बहुत बड़े स्तर पर लोग जो हैं पेट्रोल को फिल करने के लिए खड़े हुए थे। तो भाई मैं आया और देखा ऐसा क्यों है, तो दोस्तों वहां पर जो है मुझे बहुत इंपॉर्टेंट चीज पता लगी। और वो इंपॉर्टेंट चीज क्या थी तो आपको भी पता होगा, आज भारत में पूरे पेट्रोल पंप पर बहुत ज्यादा भीड़ है, लोग जल्दी से जल्दी अपनी गाड़ी की, अपनी बाइक की टंकी फुल कराना चाहते हैं। उसका रीजन यह है कि दोस्तों रिसेंटली ही भारत में कई दशकों से चली आ रही जो आईपीसी की धाराएं थी, इंडियन पीनल कोड की धाराएं थी, उनको रिप्लेस कर दिया गया है भारतीय दोस्तों न्याय संहिता से। और ये जो नई भारतीय न्याय संहिता है उसमें ये जो ट्रक ड्राइवर्स हैं, ट्रक ड्राइवर्स को हिट एंड रन केस में दोस्तों उसका सजा का प्रावधान रख दिया कि कोई भी अगर जो ट्रक है दोस्तों, कमर्शियल व्हीकल है, उसमें अगर कोई भी किसी को टक्कर मारता है और भाग जाता है, उसको 10 साल की सजा होगी और 7 लाख रुपया जुर्माना देना होगा। अब इस 10 साल की और 7 लाख के जुर्माने के खिलाफ भारत में सभी ट्रक ऑपरेटर्स ने पूरे भारतवर्ष में जो है दोस्तों वो हड़ताल जारी कर दी, जिसकी वजह से भाई हो सकता है कि आने वाले समय में कल को आप अगर जो है कोई सब्जी खरीद रहे हो, कोई आप दूध खरीद रहे हो, कोई भी ऐसा प्रोडक्ट जो भी ट्रांसपोर्टेशन के जरिए आपके शहर तक पहुंचता है, वो मोस्ट प्रोबेबली आपको बहुत महंगा जो है देखने को मिलेगा। तो अब जो है उसमें एक महत्वपूर्ण था दोस्तों, जो पेट्रोल डीजल भी बड़े स्तर पर पेट्रोल पंप तक ये टैंकी, ये जो ट्रक थे यही लेकर आया करते थे, और जिस वजह से अब दोस्तों जो है ट्रक हो सकता है कि ये जो पेट्रोल पंप है उनके पास सिर्फ एक ही दिन का, एक दिन दो दिन का ही पर जो पेट्रोल है डीजल है वो बचा हुआ था। और लोग जो है बड़े स्तर पर जो है चंडीगढ़ में, मोहाली में, पंचकुला में मैं देख रहा हूं भाई पेट्रोल पंप पर बहुत बड़ी बड़ी लाइनें लगाकर जो है उन्हें फिल करा रहे हैं। लगभग 2 से 3 घंटे का समय लग रहा है, इससे भी ज्यादा समय लग रहा है और सड़कें जाम हैं। तो उस वजह से जो है आप भी अगर जो है भाई अगर आपको कोई लंबा दौरा करना है अपनी गाड़ी से तो कोशिश करें उससे बचें, या फिर आपकी गाड़ी जो है फुल हो, उसमें पूरी तरह से जो है पेट्रोल या जो डीजल है फुल हुआ हो। तो याद रखें नया प्रावधान क्या है, 10 साल की सजा नई भारतीय न्याय संहिता के मुताबिक और 7 लाख का जो है जुर्माना जो है आपको फिल करना पड़ेगा। फिर उसके बाद आगे चलेंगे हम और यहां पर बच्चे लिख रहे हैं कि सर हाँ जी ठीक है, तो यहां पर भाई सारे विद्यार्थी मैं आपको बता दूं, सारे विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं, कुछ विद्यार्थी जेओआईटी की कर रहे हैं, कुछ पटवारी की कर रहे हैं, और अब तो अलाइड का भी दोस्तों जो है वो आ चुका है, अलाइड का एग्जाम। आप में से कितने बच्चे हैं जो अलाइड के लिए जो है तैयारी करेंगे? पहली क्लास से पहले जो है आपको एक खुशखबरी भी दे दूं, मैं आपसे पूछ भी लूं कितने बच्चे हैं कि जो अलाइड का जो एग्जाम है उसको लेकर जो है वो फिल करने वाले हैं एग्जाम, और सीरियसली। और क्या दोस्तों आप सबको पता है, जैसे हमने बच्चों के लिए पटवारी के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट जो है शाम को अपने बैच शुरू किया हुआ है, करंट अफेयर भी हम पढ़ा रहे हैं और उसमें हम सारे सब्जेक्ट्स आपको पढ़ाएंगे। तो कितने बच्चे हैं जो फिल कर रहे हैं? अगर आप बच्चों की, अगर आपने डिमांड की, अगर आपने कहा कि सर हम जो है ये फिल करेंगे और उसकी भी तैयारी कराएं, तो भाई आप जरूर हमें कमेंट बॉक्स में लिखें, क्योंकि हमारा मोटिव तो यही है कि हम जो है हिमाचल के बच्चों के लिए मैक्सिमम टू मैक्सिमम जितना काम कर सकें उतना करें। तो भाई आपकी अगर जो है हैवी डिमांड रही, अगर ज्यादा से ज्यादा बच्चों ने लिखा कि सर अलाइड के लिए भी एक बैच अलग से स्टार्ट कर दीजिए तो डेफिनेटली हम वो भी शुरू करेंगे, लेकिन अब आप पर डिपेंड है कि आप वह कमेंट बॉक्स में लिखते हैं कि नहीं लिखते हैं, ठीक है। तो डेफिनेटली उसके लिए भी आपको कहीं पर पैसे देने की जरूरत है नहीं होगी और आपको बिल्कुल अच्छे से पढ़ाएंगे, लेकिन अब देखेंगे कितना सारा जो बच्चा है उस चीज के लिए वो इंटरेस्ट है वो दिखा पाता है जी, ठीक है। तो हाँ जी, ठीक है, तो दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का जो पहला जो न्यूज है वो ये है, आज बच्चे मुझे लगता है काफी और चीजों में व्यस्त लगते हैं बातचीत में। तो यहां पर दोस्तों पहला साल था, मतलब साल का पहला दिन था, दिन सोमवार था, और दोस्तों इस सोमवार के दिन इसरो ने कमाल कर दिया। इसरो का कमाल क्या था दोस्तों, इसरो ने हमारे यहां पर अभी एक सैटेलाइट जिसका नाम था P S L V C fifty eight, दोस्तों इसको जो है लॉन्च किया। और P S L V C fifty eight जो कि भाई स्पेस में जाकर दोस्तों जो कैलेस्ट्रियल बॉडीज हैं, कैलेस्ट्रियल बॉडीज दोस्तों हम बोलते हैं नेचुरल ऑब्जेक्ट्स को इन स्पेस, भाई जो कि बहुत बड़े स्तर पर बहुत हैवी जो जो है दोस्तों जिनका वेट रहता है, प्लैनेट्स की तरह होते हैं, प्लैनेट्स तो नहीं। तो दोस्तों इन कैलेस्ट्रियल बॉडीज को स्टडी करने के पर्पज से ये जो P S L V C fifty eight जो है उसको भेजा है। और दोस्तों इनको इनकी जो स्टडी करनी है, क्या स्टडी करनी है दोस्तों, इन ब्लैक होल्स के बारे में जानना है, न्यूट्रॉन स्टार्स के बारे में जानना है, एक्टिव गैलेक्टिव न्यूक्लियाई के बारे में जानना है, पल्सर विंड न्यूबली के बारे में जानना है, इन सभी के बारे में जानकारी ले, लेने जाना है P S L V C fifty eight ने। और दुनिया का भारत दोस्तों सिर्फ दूसरा देश बना है अमेरिका के बाद, अगर हम बात करें कि भाई अगर हम बात करें कि भाई जिसने इस पर्पज से ब्लैक होल को, कैलेस्ट्रियल बॉडीज को, न्यूट्रॉन स्टार्स को जांच के लिए, उनकी स्टडी के लिए जो है कोई सैटेलाइट भेजा हो। तो कल जो है श्रीहरिकोटा जो आंध्र प्रदेश में है, वहां से इसरो द्वारा इस जहाज को दोस्तों लॉन्च किया गया, जो कि इसका सिक्सटीएथ मिशन था, जिसमें कि हम देखते हैं एक्सपोसैट को कैरी किया हुआ था। और दोस्तों इस, इसको जो है and it in intent 65 kilometre low earth orbit. और उसके बाद जो है भाई ये जो है जो पूरी तरह से सक्सेसफुल रहा ये जो टेस्टिंग है। और नए वर्ष के पहले दिन जो है इसरो की ये जो सफल जो है परीक्षण के बाद जो है इसके जो हमारे चेयरमैन हैं उन्होंने भी दोस्तों जो है जो है इसके ऊपर पॉजिटिव जो है रिस्पॉन्स दिखाया, और साथ ही साथ देश के प्रधानमंत्री जी ने भी इसरो के सारे वैज्ञानिकों को जो है वो बधाई दी। अब इसमें से एग्जाम में क्या आ सकता है, एग्जाम में आ सकता है कि दोस्तों ये जो P S L V C fifty eight है इसको कब लॉन्च किया गया, इसका पर्पस क्या था दोस्तों लॉन्च करने का, और भारत दुनिया का कौन सा वहां देश है जिसने इस पर्पस से जो है ये इसरो ने अपना satellite P S L V C fifty eight जो है वो लॉन्च किया हो। फिर आज का जो दूसरा प्रश्न है वो बांग्लादेश से है, और एक जो प्रश्न है दोस्तों वो ब्रिक्स से जुड़ा हुआ है। BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa. दोस्तों इस की लास्ट ईयर जो मीटिंग है वो साउथ अफ्रीका में हुई थी।
और ब्रिक्स ने जो है डिसाइड किया था कि एक जनवरी से इसमें छह नए कंट्रीज जो हैं वो ऐड हो जाएंगे, और ये ऑलरेडी पांच कंट्रीज थे, छह कंट्री कौन से ऐड हो जाएंगे दोस्तों? उसमें से जो है एक अर्जेंटीना था, बाकी जो है अगर हम बात करें इजिप्ट है, इथोपिया है, दोनों अफ्रीकन कंट्रीज हैं, फिर दोस्तों ईरान है, यूएई है और सऊदी अरेबिया है। तो दोस्तों यहां पर अगर हम बात करें इसमें ये जो नीचे के पांच कंट्रीज हैं ये पांचों एड ऑन हो गए और अर्जेंटीना ने फिलहाल इसमें एड ऑन होने से मना कर दिया। ये याद रखें ब्रिक्स जिसमें ऑलरेडी पांच कंट्रीज थे, अब एक जनवरी कल इसमें पांच, वैसे तो छह एड ऑन होने थे, अब जो है पांच ही इसमें जो है एड ऑन हो पाए। अर्जेंटीना फिलहाल जो है इसका मेंबर नहीं बना। अब यहां पर सारे ही विद्यार्थियों को मैं तो उम्मीद करता हूं जरूर याद होगा कि अगर मैंने लास्ट तीस तारीख को भी बात करी थी, ओपेक में से दोस्तों एक कंट्री जो है वो बाहर हो गया है, उस कंट्री का नाम बच्चे बताएं। पिछले वर्ष नाटो में एक कंट्री एड ऑन हो गया था दोस्तों, उसका भी नाम आप मुझे बताएं। फिर जी ट्वेंटी में एक ऑर्गेनाइजेशन है वो एड ऑन हुई है, उसका भी आप मुझे नाम बताएं। और दोस्तों मैंने आपको जो है साथ ही साथ बताया था, ठीक है, कि भाई जो है ये सारे बड़े इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो सबसे पहले तो अगर मैं बात करूं ओपेक, ओपेक में से दोस्तों अंगोला जो है वो बाहर हो गया था ओपेक कंट्रीज में से। नाटो में फिनलैंड जो है वो ऐड हो गया, ठीक है, और जी ट्वेंटी में जो है अफ्रीकन यूनियन जो है दोस्तों वो ऐड ऑन होगी, जिसमें टोटल पचपन कंट्रीज हैं। और वैसा ही प्रश्न अब आपको यहां से भी आ सकता है कि ब्रिक्स में कौन से पांच कंट्री एड ऑन हुए हैं, Egypt, Ethiopia, Iran, UAE, Saudi Arabia, और अर्जेंटीना है दोस्तों इसमें उसने एड ऑन होने से मना कर दिया। तो एक तो ये आपको पता जरूर हो ब्रिक्स एक्सपेंड हो चुकी है और इस साल इसकी जो मीटिंग है वो याद रखें रशिया में जो है वो आयोजित की जाएगी। दूसरा दोस्तों यूनिस, मोहम्मद यूनिस, दोस्तों मोहम्मद यूनिस जो हैं एक बांग्लादेश के इकोनॉमिस्ट हैं और दोस्तों दो हज़ार छह में इनकी पॉलिसीज की वजह से इनको दुनिया का इकोनॉमिक्स का सबसे सर्वश्रेष्ठ अवार्ड नोबेल प्राइज जो है वो दिया गया था। दोस्तों ये जो प्राइज है इनकी एंटी पॉवर्टी कैंपेन की वजह से, जहां पर इन्होंने ग्रामीण बैंकों के थ्रू माइक्रो क्रेडिट का कंसेप्ट बांग्लादेश में पॉपुलर कर दिया। माइक्रो क्रेडिट का मतलब है भाई छोटे ऐसे लोग जो कि छोटा बिजनेस करना चाहते हैं, रेडी लगाना चाहता है कोई दोस्तों, कोई छोटा बिजनेस करना चाहता है, तो उनको क्रेडिट दें ताकि उससे देश की जीडीपी में वृद्धि हो, लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिले, और इससे बांग्लादेश को बड़ा बेनिफिट भी हुआ। अगर आप आज भी देखें भारत में भी मुद्रा जैसी, स्वनिधि जैसी कितनी ही स्कीम है जो कि माइक्रो क्रेडिट के कंसेप्ट से प्रभावित हैं।
तो दोस्तों इनको जो है यहां पर बांग्लादेश नोबेल लॉरेट मोहम्मद यूनुस, इनको जो है छह महीने की दोस्तों सजा हो गई है। छह महीने के लिए इनको सजा जो है जो है वो कारागार भेज दिया है बांग्लादेश की सरकार ने। और दोस्तों कहा जा रहा है कि इन्होंने लेबर लॉ भाई वहां पर जो है कई सारे मजदूरों के मिलों के साथ मिलकर, उनकी यूनियंस के साथ मिलकर जो है भाई कुछ लॉ जो है वो तोड़े हैं और कई सारे लोगों को भड़काया है, जिस वजह से इन्हें छह महीने की जो सजा है वो दी जाती है। याद रखें यहां पर भाई motivated by his supporters ahead of, वहां पर दोस्तों सात जनवरी को जो है वो इलेक्शंस हैं। वहां पर पिछले कई समय से, मतलब कम से कम दोस्तों पंद्रह बीस सालों से वहां पर जो है एक ही पार्टी सत्ता में है, शेख हसीना उनका नाम है वहां की प्रधानमंत्री का, और उनके खिलाफ जो है लोगों को भड़काया जा रहा था, जिस वजह से जो है अब इनको जो है सजा दी गई है। और दोस्तों immediately for a month in exchange of a टका पांच हजार, मतलब पैंतालीस bond, the court give the defence thirty days to appeal. तो भाई अब जो है देखना होगा कि भाई अब जो है दोस्तों ये जो इलेक्शन है, इलेक्शन पर इनके द्वारा जो बातें की गई थी, लोगों को जो है भाई अपने लेबर लॉ के प्रति जागरूक होने को कहा गया था कि लोग वो उसको कितना फेवर में ले रहे हैं और इलेक्शन का जो है दोस्तों जो जरिया है या इलेक्शन का जो रुख है उस पर कितना जो है इसका प्रभाव पड़ता है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट है इनका नाम मोहम्मद यूनुस और कब इन्हें मिला था नोबेल प्राइज और किस पर्पज से मिला था, वो सब कुछ बड़ा इंपॉर्टेंट है। जिन बच्चों को ना पता हो, भारत को भी इकोनॉमिक्स में प्राइज मिल चुका है दोस्तों। हालांकि वो अब भारत में नहीं रहते लोग, लेकिन भारत को इकोनॉमिक्स में दो प्राइज मिल चुके हैं। मैं यहां पर बच्चों को सबसे पहले तो ये बताना चाहूंगा, नोबेल प्राइज जिनकी शुरुआत उन्नीस सौ एक में हुई थी, लेकिन दोस्तों इकोनॉमिक्स का जो नोबेल प्राइज है वो नाइनटीन सिक्सटी नाइन में ही शुरू हो पाया। उन्नीस सौ एक में जब मैं बात करता हूं फिजिक्स की, जब मैं बात करता हूं केमिस्ट्री की, मैं बात करता हूं लिटरेचर की, मैं बात करता हूं फिजिक्स, केमिस्ट्री, लिटरेचर, पीस की, दोस्तों मैं जो बात करता हूं मेडिसिन की, लेकिन इकोनॉमिक्स नाइनटीन सिक्सटी नाइन में शुरू हुआ। भारत का अगर मैं जिक्र करूं, दो बार भारत को इकोनॉमिक्स में प्राइज मिला है, नाइनटीन नाइंटी एट और दो हज़ार दोस्तों उन्नीस। तो नाइनटीन नाइंटी एट में ये मिला था अमर्त्य सेन को। मैं बता दूं अब ये भारत में नहीं रहते, अमेरिका में ही रहते हैं, लेकिन भारत के हैं, भारत में जन्म है तो इसलिए हम इन्हें भारतीय मानते हैं। और दो हज़ार उन्नीस में मिला था दोस्तों अभिजीत बैनर्जी को। तो अभिजीत बैनर्जी ये दोनों जो हैं नोबेल लॉरेट हैं और इनको जो है इकोनॉमिक्स में भारत, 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 भारतीय हैं और ये जो प्राइज है वो मिला है। तो दोस्तों ये याद रखना है और इनको जो है फिलहाल छह महीने की सजा जो है वो हो चुकी है जी। फिर उसके बाद दोस्तों अगली जो न्यूज है वो है आज की, वो है जापान से। कितने बच्चे हैं जिन्होंने जापान से वो वीडियोस देखी जहां पर दोस्तों इतनी बड़ी तीव्रता, कितनी बड़ी तीव्रता सिक्स पॉइंट सेवन। दोस्तों ये जो मैग्नीट्यूड है यहां पर बच्चों को पता हो कि भाई 7.6 मैग्नीट्यूड बहुत बड़ा स्केल रहता है। और यहां पर भाई बच्चों को मैं ये भी बता दूं भाई, इसी वजह से जापान जैसा कंट्री जहां पर आमतौर पे भूकंप जो है जो है फाइव रिक्टर स्केल पे, सिक्स रिक्टर स्केल पर बड़ी मात्रा में आते रहते हैं, तो दोस्तों जापान में ज्यादातर लोगों ने अपने जो घर हैं वो लकड़ी के ही बनाए होते हैं। ज्यादा स्थिरता या ज्यादा जो बड़ी दीवार, इंफ्रास्ट्रक्चर, बड़ी बिल्डिंग्स नहीं वो बनाते, क्योंकि वहां पर ये जो है दोस्तों आते रहते हैं। और फिलहाल इस जो है भाई की वजह से, इस 6.7 मैग्नीट्यूड की वजह से अगर ये भारत में आया होता, मैं आपको बता दूं, अब मान के चलें कि हजारों लोगों की मृत्यु हो जाती और लाखों लोगों की जो है दोस्तों जो व्यवस्था है वो अस्त व्यस्त हो जाती। लेकिन यहां पर इनके इंतजाम क्योंकि उनके मुताबिक रहते हैं, छह लोगों की मृत्यु हुई है। और जो है दोस्तों यहां पर देख रहे हैं कि सिक्स पर्सन डाइड, और ये जो है कई सारे दोस्तों जो स्टैचूज हैं या फिर कई सारे जो घर हैं उनमें अस्त व्यस्तताएं देखने को मिली हैं, लेकिन कोई बहुत बड़ा स्तर पर जो है हजारों लोगों की कोई, जैसे मैं जैसे भारत में बोल रहा हूं कि वैसा कुछ वहां पर नहीं हुआ। हालांकि दोस्तों अगर आप देखेंगे, अगर कई सारी वीडियोस देखेंगे तो भाई बड़ी भयानक तस्वीरें जो हैं वो दिखाई देती हैं। ये जो अर्थक्वेक है दोस्तों, ये जो अर्थक्वेक कहां पर आया, ये आया जापान में इशिकावा नामक शहर में दोस्तों ये आया था। और वहां पर जो है लगभग सत्ताईस हजार भारतीय भी रहते हैं। फिलहाल सभी को जो है अपनी रिपोर्ट टोक्यो में अपनी एम्बेसी को देने को कहा है और इमरजेंसी नंबर भी जो है वो इशू कर दिए गए हैं। और दोस्तों आने वाले दिनों में पूरे जापान को जो है वो ज्योग्राफिकल अलर्ट पर घोषित कर दिया गया है और पूरी तरह से जो दोस्तों वहां की जो कमेटीज हैं, वहां की जो you know forces हैं वो सकते में आ गई हैं कि भाई पूरी तरह से जो है डिजास्टर फोर्सेस को तैयार रखा गया है कि कहीं बड़ी समस्या आई तो उसे कैसे जो है निपटा जा सकता है। तो यहां पर जब भी हम अर्थक्वेक की बात करते हैं दोस्तों, टेक्टोनिक प्लेट्स के हिलने की वजह से ये दोस्तों अर्थक्वेक हैं वो आ जाते हैं। जापान क्योंकि उसकी ज्योग्राफिकल सिचुएशन ही ऐसी है, रिंग ऑफ फायर के काफी पास है, जिस वजह से वहां पर दोस्तों जो है गाहे बेगाहे अर्थक्वेक आते रहते हैं। लेकिन इतनी बड़ी तीव्रता का ये जो अर्थक्वेक है जिसकी वजह से आज न्यूज का केंद्र भी बना है। उसके बाद अगली जो न्यूज है वो है इस प्लेयर की। ये प्लेयर दोस्तों जिसका नाम आपने जरूर सुना होगा, डेविड वार्नर है, ऑस्ट्रेलिया का प्लेयर है और दोस्तों एक सौ इकसठ मैचेस में लगभग सात हजार रन बना चुका है, बाईस से ज्यादा सेंचुरीज लगा चुका है। इसने है दोस्तों ओडीआई क्रिकेट से, वनडे क्रिकेट से है रिटायरमेंट ले ली है, संन्यास ले लिया है। दोस्तों सबसे बेहतरीन जो है उनके बल्लेबाजों में से एक था और आप कह सकते हैं कि भी एक तरह से डेविड वार्नर का दौर भी खत्म हो चुका है। लेकिन ये टेस्ट क्रिकेट खेलते रहेंगे, भारत में आईपीएल खेलते रहेंगे, टी ट्वेंटी मैचेस में ये खेलते रहेंगे। ओडीआई से फिलहाल वनडे मैचेस से, जिन्हें हम 50 ओवर्स का मैच बोलते हैं, वहां से फिलहाल इन्होंने जो अपनी रिटायरमेंट है वो ले ली है डेविड वार्नर। इसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूं तो जो भाई आजकल ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेट टीम है वो भारत आई हुई है और महिला क्रिकेट टीम ऑस्ट्रेलिया की वो टेस्ट मैच जरूर हार गई थी, लेकिन उसके बाद वनडे में लगातार दो मैच है जीत चुकी है। आज तीसरा जो मैच है भारत और ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेट टीम के बीच है वो हो रहा है। इसके अलावा मैं बच्चों से सभी से पूछना चाहूंगा, भारत और साउथ अफ्रीका के बीच जो दोस्तों वहां पर टेस्ट मैचेस की सीरीज है, पहला टेस्ट मैच भारत पारी और बत्तीस रन से हार चुका है। क्या बच्चों में से कोई भी मुझे बता सकता है कि उस जो टेस्ट सीरीज है जो भारत और साउथ अफ्रीका के बीच हो रही है उसका नाम क्या है, किस नाम से जो है उससे बात की गई है? मैं साथ ही साथ यहां पर देख लूं, कुछ बच्चों ने लिखा है। हाँ जी, हाँ जी, वेरी गुड प्रवीण, हाँ जी वेरी गुड, हाँ जी बहुत बढ़िया लिख रहे हैं। तो यहां पर जो मैं आपसे बात कर रहा हूं, भारत और साउथ अफ्रीका के बीच जो सीरीज चल रही है उसका नाम है फ्रीडम सीरीज। फ्रीडम सीरीज दोस्तों उसको जो है नाम जो है वो दिया गया है। तो दोस्तों यहां पर जो है अब हम इसके बाद जो है पढ़ेंगे आज के जो है इंपॉर्टेंट जनवरी के इंपॉर्टेंट डेज। दिसंबर का पूरा महीना तो खत्म हो चुका है, तो जनवरी में कौन से इंपॉर्टेंट डेज हैं जो हमारे एग्जाम में आ सकते हैं। अब पूरा महीना पढ़ेंगे ध्यान से, हर रोज देखेंगे, देख, देखना आप। तो दोस्तों जनवरी का जब मैं जिक्र करता हूं तो सबसे पहले तो दोस्तों जो है चार जनवरी बड़ा इंपॉर्टेंट है। चार जनवरी जो है भाई, चार जनवरी को दोस्तों ब्राइल्स डे, इसका बर्थडे होता है ब्राइल। दोस्तों ये जो व्यक्ति था, ये इसका पूरा नाम था लुइस ब्राइल, और ये इस व्यक्ति ने जो अंधे लोग हैं उनके लिए एक स्क्रिप्ट बनाई थी जिसको बोलते हैं ब्राइल स्क्रिप्ट, जो कि उनको पढ़ने में महसूस करके उसको पढ़ा जा सकता है। अगर आपको नहीं पता, हमारे जो करेंसी नोट्स होते हैं उसके ऊपर भी ये ब्राइल स्क्रिप्ट है दोस्तों, पिक्चराइज्ड होती है, लेकिन वो सिर्फ अंधे लोगों को ही ज्यादा महसूस हो सकती है। तो इनका बर्थडे है तो ब्राइल्स डे। फिर दोस्तों नौ तारीख को जो है पूरी दुनिया इंडिया में हम एनआरआई डे जो है सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि इसी दिन नौ जनवरी को उन्नीस सौ पंद्रह में जो है महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से हमेशा हमेशा के लिए भारत आए थे। फिर नौ जनवरी के बाद भाई दस जनवरी, दोस्तों दस जनवरी को होता है वर्ल्ड हिंदी डे। मैं रिपीट कर दूं, वर्ल्ड हिंदी डे जो है सेलिब्रेट किया जाता है दस जो है वो जनवरी को। फिर उसके बाद दस जनवरी के बाद अगर मैं बात करूं यहां पर भाई, फिर दोस्तों बारह जनवरी, बारह जो जनवरी है यहां पर बारह जनवरी को होता है हमारा युवा दिवस दोस्तों, नेशनल यूथ डे, क्योंकि इस दिन स्वामी विवेकानंद जी का बर्थडे होता है। फिर दोस्तों मैं यहां पर चौदह जनवरी भी लिखूंगा, पंद्रह जनवरी भी लिखूंगा। पंद्रह जनवरी को होता है हमारा आर्मी डे।
मैं यहां पर सभी विद्यार्थियों को यह भी बता दूं कि आपको जो है ये सब कुछ नोट करने की जरूरत नहीं है, ये मैं ऐसे कर रहा हूं दोस्तों क्योंकि यहां पर सब कुछ ये लिखा हुआ है। तो ये जो 15 जनवरी है, ये जो मैं आपको बता रहा हूं हमारा आर्मी डे है नेशनल। दोस्तों इस दिन भारत में पहली बार 1948 में कोई भारतीय हमारी आर्मी का जनरल बना था। और ये भारतीय कौन था? इसका नाम था के एम करियप्पा साहब। ये जो करियप्पा साहब हैं, के एम करियप्पा, ये भारतीय आर्मी के जनरल बने थे और इस वजह से हम आर्मी डे। और दोस्तों अब ये जो जनरल साहब हैं ये जो है एक साल बाद हम देखते हैं 14 जनवरी को, 14 जनवरी को रिटायर हो गए थे। तो इसी वजह से हम 14 जनवरी को मानते हैं वेटरन्स आर्मी डे। वेटरन होता है दोस्तों पुराना व्यक्ति, तजर्बेकार, रिटायर्ड व्यक्ति, वेटरन्स आर्मी डे। और 15 को जो है के एम करियप्पा की वजह से हम आर्मी डे हैं जो सेलिब्रेट करते हैं। इसके अलावा 23 जनवरी सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस जो है नेताजी का जन्मदिन होता है और इस दिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है सेलिब्रेट करती है पराक्रम दिवस। तो दोस्तों इस दिन जो है पराक्रम दिवस के रूप में हम इसे सेलिब्रेट करते हैं। फिर उसके बाद 25 तारीख को, आप कितने बच्चों को पता है 25 तारीख को कौन सा डे है? पहले तो मैं बता दूं 25 जनवरी 1950 को हमारा भारत का इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी और इलेक्शन कमीशन की स्थापना की वजह से हम इस दिन मतदाता दिवस, वोटर्स डे भी जो है सेलिब्रेट करते हैं। लेकिन दोस्तों 25 को जो है 1971 को हमारा जो हिमाचल था, सिर्फ हिमाचल था, 1971 25 जनवरी को हम हिमाचल से हो गए himachalpradesh, मतलब हमें स्टेटहुड डे दोस्तों जो है राज्य की पदवी मिल गई थी। और हिमाचल जो है आप सबको पता है वो अपने टूरिज्म की वजह से पूरी दुनिया भर में जाना जाता है। तो इस वजह से हम इस दिन राष्ट्रीय नेशनल टूरिज्म डे सेलिब्रेट करते हैं। कुछ बच्चों को कंफ्यूजन ना हो जाए, मैं इसलिए पहले ही बता रहा हूं दोस्तों, अंतरराष्ट्रीय जो टूरिज्म डे है वो अलग है, वो जो है 27 सितंबर को होता है। ये भारत का राष्ट्रीय जो है वो टूरिज्म डे है। फिर उसके बाद 25 तारीख का अगर के बाद में अगर मैं जिक्र करूं तो दोस्तों 26 को भारत का गणतंत्र दिवस है, रिपब्लिक डे है, और 26 को ही दोस्तों कस्टम ड्यूटी डे जो है जो है ऑब्जर्व किया जाता है। कस्टम ड्यूटी जो आमतौर पे उन प्रोडक्ट्स के ऊपर, ऊपर लगती है, ये टैक्स है जो कि दोस्तों इंपोर्ट एक्सपोर्ट का, का है दोस्तों जो होता है उनके ऊपर ये एक्सपोर्ट ड्यूटी है लगाई जाती है। फिर उसके बाद जो है 30 तारीख का अगर मैं जिक्र करूं महात्मा गांधी की डेथ एनिवर्सरी, और इस दिन हम शहादत दिवस, शहीदी दिवस जो है वो जो है ऑब्जर्व करते हैं। तो दोस्तों ये थे इंपॉर्टेंट जो है जनवरी के इंपॉर्टेंट डेज। मैं रिपीट कर दूं एक बार, 4 तारीख को ब्राइल्स डे, नौ तारीख को एनआरआई डे, दस तारीख को वर्ल्ड हिंदी डे, बारह तारीख को राष्ट्रीय युवा दिवस, विवेकानंद जी का जन्मदिन, चौदह तारीख को वेटरन्स आर्मी डे, पंद्रह तारीख को आर्मी डे, फिर तेईस तारीख को पराक्रम दिवस, पच्चीस को मतदाता दिवस भी और टूरिज्म डे भी, निखिल नेशनल, छब्बीस को गणतंत्र और कस्टम ड्यूटी डे, और तीस तारीख को है दोस्तों जो है वो होता है हमारा कौन सा, महात्मा गांधी की पुण्यतिथि होती है और मार्टियर्स डे हम ऑब्जर्व करते हैं। बहुत ही बढ़िया। वर्ल्ड हिंदी डे, बच्चों मैं ये भी बता दूं एक नेशनल हिंदी डे भी होता है, वो चौदह सितंबर को होता है, ये दस जनवरी को है। फिर इसके बाद जो है भाई हम गिरिराज की बात करें, नया गिरिराज आ चुका है, नया गिरिराज पढ़ते हैं। स्वतंत्र भारत के प्रथम जो वित्त मंत्री थे उनका नाम था जॉन मिथाई। भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष दोस्तों एग्जीक्यूटिव जो हेड है वो हमेशा राष्ट्रपति रहता है। फिर भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता दोस्तों आर्टिकल उन्नीस जो है इससे जुड़ा हुआ है। फिर जलियांवाला बाग के समय भारत का जो वाइस रॉय था उसका नाम था लॉर्ड चेल्म्सफोर्ड जो है नाम था। फिर दोस्तों भारत में कौन से राज्य में अधिक सिल्क सूत जो है दोस्तों उसकी प्रोडक्शन होती है? सिल्क की सबसे ज्यादा प्रोडक्शन भारत में कर्नाटका में होती है। पृथ्वी के कोर को जो है हम दोस्तों गुरु मंडल के नाम से जानते हैं। भूरी क्रांति जो है वो उर्वरक उत्पादन से जुड़ी हुई है। फिर विंबलडन जो टेनिस का दोस्तों जो है टूर्नामेंट है इंग्लैंड में खेला जाता है, अठारह सौ सतहत्तर से इसकी शुरुआत हुई थी। फिर भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना जो है वो उन्नीस सौ पाँच में हुई। ये हम जो बात कर रहे हैं दोस्तों जो एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट की बात कर रहे हैं। नीला थोथा इसका जो साइंटिफिक नेम है वो कॉपर सल्फेट है। अटल नवोन्मेष मिशन जो है वो दोस्तों नीति आयोग से जुड़ा है। हिमाचल के किस जिले का पर्यटन राजधानी का दर्जा दिया गया है? ये कांगड़ा को राजधानी का दर्जा दिया गया है दोस्तों। अगर हम पर्यटन की बात करें, प्रदेश में सबसे बड़ी सौर ऊर्जा जो प्रयोग जो परियोजना है वो दोस्तों ऊना में है। पर्यटन स्थल जीबी, भाई बच्चे बता सकते हैं जीबी कहां पर है, कौन से जो है डिस्ट्रिक्ट में है? यहां पर तीस से ज्यादा बच्चे बैठे हैं। जीबी दोस्तों कुल्लू में है। और हिमाचल का प्रमुख लोक नृत्य कौन सा है ये तो आपको पता है, ये दोस्तों नाटी है। तो दोस्तों इसी के साथ ये पहला जो सेक्शन है अब ये समाप्त हुआ। अब हम दूसरे सेक्शन की तरफ चलते हैं। दूसरा सेक्शन जहां पर हम जो है आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट जो करंट अफेयर हैं एमसीक्यूज की फॉर्म में जो है उसे पढ़ेंगे। तो यहां तक बच्चों सब कुछ समझ आया कि नहीं? हाँ जी भाई समझ आया कि नहीं, एक बार जल्दी से बता दें। और सेशन को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया लाइक भी कर दें और इसे जो है जमकर जो है दोस्तों शेयर भी कर दें, तो भाई ताकि जो है हर वो विद्यार्थी हिमाचल का जो पढ़ना चाहता है, कुछ करना चाहता है, हमसे जुड़ सके और बेहतर तैयारी और बेहतर कंटेंट जो है उसे मिल पाए। तो शुरू करते हैं जी आज का दोस्तों एमसीक्यू सेशन। पहला प्रश्न है, भारत और यूएई के बीच संयुक्त सेना अभ्यास जिसका दोस्तों नाम क्या है, जिसका नाम है डेजर्ट साइक्लोन, ये कहां शुरू होगा? राजस्थान में, यूएई, गुजरात या उत्तराखंड? दोस्तों ये भारत और यूएई के बीच में होने वाला है और इसका जो सही जो है उत्तर है दोस्तों वो ए है, राजस्थान जो है इसका करेक्ट आंसर है। इसका नाम याद रखें, डेजर्ट साइक्लोन इसको नाम दिया गया है।
जैसे कि अब रिसेंटली ही भारत और दोस्तों यूएसए में, भारत और श्रीलंका में, भारत और मालदीव, कई भारत और नेपाल, कई सारे देशों में ये जो सैन्य अभ्यास हुए उनके नाम सारे के सारे आपको जरूर पता होने चाहिए। फिर दूसरा प्रश्न, डेविड वार्नर जिन्होंने एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की, दोस्तों वो किससे संबंधित है? न्यूजीलैंड, साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया या नीदरलैंड? अभी आपको बताया भी था ओडीआई में टेस्ट क्रिकेट में उनका रिकॉर्ड बड़ा बेहतरीन था और रिटायरमेंट अब अनाउंस कर दी है। और दोस्तों वो ऑस्ट्रेलिया से जो है वो बिलोंग करते हैं, सही उत्तर जो है वो ऑस्ट्रेलिया है। दोस्तों आप क्या मुझे बता सकते हैं कि 2023 में जो विश्व कप हुआ है ये ऑस्ट्रेलिया का कौन सा विश्व कप था दोस्तों? कितने विश्व कप आज तक वो जीत चुके हैं, कोई बच्चा बता सकता है? अगर मैं बात करूं 2023 का विश्व कप उनके नाम था दोस्तों, इससे पहले 2015 का विश्व कप उनके नाम था, उससे पहले 2007 का विश्व कप उनके नाम था, फिर 2003 का विश्व कप उनके नाम था दोस्तों, 1999 का जो विश्व कप उनके नाम था, उससे पहले अगर हम देखें 1987 का विश्व कप उनके नाम था। तो 1 2 3 4 5 6, तो आज तक वो टोटल 6 विश्व कप जो हैं वो जीत चुके हैं, ये नाम याद रखें। फिर उसके बाद अगला जो प्रश्न है वो है भाई, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है, बताएं हाल में ही हाइड्रोपोनिक, ये दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक सॉइल के लिए जो है दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक मिट्टी किसने विकसित की है? Electronic soil for hydroponic agriculture, Iceland, Norway, Denmark या स्वीडन, किस देश द्वारा दोस्तों ये इलेक्ट्रॉनिक मिट्टी जो है उसको विकसित किया गया है? इसका जो सही उत्तर है जल्दी से बताएं मुझे आप। परवीन लिख रहे हैं कि sir West Indies won first time, बिल्कुल जी, वेस्ट इंडीज ने पहले दो जीते हैं, 75 में भी और 79 में भी। और दोस्तों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो डी है, स्वीडन इसका जो है करेक्ट आंसर है। फिर अगला प्रश्न, women under 19 Scottish junior open, दोस्तों इस टूर्नामेंट का नाम है Scottish under 19 Scottish junior open, इसका खिताब रिसेंटली किसने जीता है? और यहां पर हम बात कर रहे हैं दोस्तों जो है वुमेन अंडर 19 स्कॉटिश, ठीक है, तो भाई ये जो बताएं नियोची, आद्या बुधिया, रोबिन मैकाल्फिया, अनहद सिंह, जल्दी से बताएं। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो डी है, अनहद सिंह, भारत के प्लेयर हैं, इनके द्वारा ये जो टूर्नामेंट है दोस्तों वो जीता गया है। फिर अगला प्रश्न है, हाल में ही 12वें दिव्या कला मेला, दोस्तों दिव्या कला मेला, इससे पहले आपको याद होगा हमने पढ़ा था संस्कृति जो मेला है दोस्तों वो यूपी में लगेगा, गीता महोत्सव जो है वो हरियाणा में लगा है, और ये दिव्या कला मेला कहां पर? पंजाब, गुजरात, राजस्थान या हरियाणा? मैं बच्चों से पूछना चाहूंगा, पंजाब में दोस्तों कौन से शहर में जो है रफी मीनार जो है लगाया जा रहा है? मोहम्मद रफी का 100 फीट बड़ा स्टैचू, क्या आपको याद है? हमने Saturday को पढ़ा था। और इस प्रश्न का उत्तर जो है दोस्तों वो भी है गुजरात में लगेगा दिव्य कला मेला। और जो है यहां पर हम बात कर रहे थे दोस्तों मोहम्मद रफी के जो है 100 फीट जो है मीनार की, और वो अमृतसर में। यहाँ पर परवीन राजपूत ने, अक्षय चौधरी ने, उदय ठाकुर, अरविंद चौधरी, करिश्मा चौधरी, कई सारे बच्चे, कुमारी कृष्णा, कई सारे बच्चों ने सही जो है उत्तर है वो दिया है। फिर है हाल ही में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? पिंकी, तनिष्का कोटिया, रानी राणा, अवनी लिखारा। मुझे लगता है कि अगर आप लगातार करंट अफेयर पढ़ते हैं, अवनी लिखारा को छोड़कर, जो कि एक शूटर हैं, डिसेबल्ड शूटर हैं, बाकी किसी का भी नाम आपने नहीं सुना होगा दोस्तों। ये पांच छह साल की एक लड़की है जिसका नाम है पिंकी, इसको जो है बेटी पढ़ाओ बेटी पढ़ाओ का जो ब्रांड एम्बेसडर है वो बनाया है। साथ ही साथ याद रखें, बेटी पढ़ाओ बेटी पढ़ाओ में दोस्तों लड़कियों के नाम से एक अकाउंट, एक बैंक अकाउंट खोला जाता है और उस बैंक अकाउंट का जो नाम है दोस्तों, क्या कोई बच्चा बता सकता है कौन सा बैंक अकाउंट है जो लड़कियों का, जिनकी उम्र 10 साल तक है, उनके नाम से अकाउंट जो है वो खोला जाता है, जिसमें दोस्तों interest rate normal interest rate से ज्यादा दिया जाता है। उसका नाम है, हाँ जी एनीवन, हाँ जी रेखा कुमारी, कौन सा बैंक अकाउंट खोला जाता है? उसका नाम है सुकन्या समृद्धि अकाउंट। सुकन्या समृद्धि अकाउंट है दोस्तों, वो खोला जाता है जो है इस लड़कियों का जिनकी उम्र जीरो टू टेन ईयर है। तो इसी के साथ दोस्तों आज के एमसीक्यूज हैं वो भी समाप्त हो रहे हैं और आखिर में हम जो है पढ़ेंगे दोस्तों जो है हमारे ऑल इंडिया रेडियो की कुछ मुख्य खबरें। दोस्तों जो है राज्यसभा के इलेक्शन जो है वो अभी होने हैं दिल्ली के और जो है एक सीट सिक्किम के। क्वेश्चन कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बच्चों को बता दूं राज्यसभा के इलेक्शन दोस्तों वैसे ही होते हैं जैसे राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के इलेक्शन। इनके इलेक्शन में, राज्यसभा के इलेक्शन में दोस्तों याद रखें हमेशा जो एमएलएज हैं, एमएलएज जो है वोट करते हैं और दोस्तों यहां पर जो है आपको अपनी प्रेफरेंस, वोट प्रेफरेंस देनी होती है, जैसी प्रेफरेंस आप राष्ट्रपति या वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में देते हैं। मतलब एक ही व्यक्ति को वोट नहीं करते, आप प्रेफरेंस देते हैं जो भी लोग वहां पर खड़े हैं। और आमतौर पे ऐसा माना जाता है जिसकी स्टेट में सरकार होती है उसके मेंबर हैं आमतौर पे ज्यादातर चुन ही लिए जाते हैं। तो एमएलए वोट करते हैं। और अभी आप देखेंगे क्योंकि दोस्तों राज्यसभा में हमेशा दो साल के बाद इसके वन थर्ड मेंबर्स रिटायर हो जाते हैं, कभी भी पूरी तरह से ये डिसॉल्व नहीं होती, इसीलिए हम इसे दोस्तों परमानेंट हाउस भी जो है इसे राज्यसभा को बोलते हैं। राज्यसभा को permanent house, house of seniors, क्योंकि यहां पर मेंबर बनने के लिए उम्र आपकी 30 वर्ष चाहिए, लोकसभा में जो 25 होती है, इस वजह से काउंसिल ऑफ स्टेट्स, कई सारे नामों से राज्यसभा को जाना जाता है। Himachal Pradesh की अगर मैं बात करूं, Himachal Pradesh में राज्यसभा के 3 मेंबर हैं, Himachal Pradesh में लोकसभा के 4 मेंबर हैं, Himachal Pradesh की विधानसभा में 68 मेंबर्स हैं। और इसके अलावा दोस्तों जो है प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि भाई To take जान मान सर्वे और नमो ऐप। भाई कहा है कि सिटीजन्स को टू टेक जानमन, ये एक जानमन सर्वे है दोस्तों, उसको लेकर जो है आपको कई सारी जानकारियां जो है देनी है और दोस्तों उस जानकारी को जो है आप नमो ऐप के ऊपर जो है अपनी प्रोवाइड कर सकते हैं। दोस्तों सरकारी स्तर पे नहीं, पार्टी के स्तर पर जो है ये जो एक बात कही गई है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतनी महत्वपूर्ण इसलिए नहीं है क्योंकि ये जो है सरकारी स्तर पर नहीं है, सरकारी पॉलिसी नहीं है, तो इसलिए ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट भी नहीं है। तो यहीं पर आज का जो सेशन है वो समाप्त कर रहे हैं। आज सेशन जो है काफी बच्चे जो है भाई पार्टिसिपेट किया, हालांकि मैंने देखा कि बहुत सारे जो बच्चे हैं आपस में भी एग्जाम को लेकर काफी ज्यादा जो है चिंतित थे। बिल्कुल चिंतित ना होएं। और मैं आपको बता दूं, बहुत जल्द अगर आप अलाइड की तैयारी करना चाहते हैं और आपने जो है सिर्फ और सिर्फ पैसा उसमें बाध्य है, आप अलाइड में अच्छी पोजीशन प्राप्त करना चाहते हैं, एचएस जो है देना चाहते हैं, लेकिन आपको लगता है कि पैसा नहीं है, आपके पास रिसोर्सेज नहीं है, तो दोस्तों अगर आपके पास मोबाइल में इंटरनेट डलवाने के लिए पैसा है तो आप बेफिक्र हो जाएं, आप निश्चिंत हो जाएं। Success Tree हिमाचल जो है, जैसे हमने पटवारी को लेकर अपना बैच शुरू किया है शाम को, वैसे ही बैच हम दोस्तों अलाइड और दूसरे एग्जाम के लिए भी बहुत जल्द आपके समक्ष लेकर आएंगे। बस आपका साथ चाहिए, प्यार चाहिए और दोस्तों वो जो है आप जितना हो सके हमें देते रहें, सेशन को शेयर कर दें, शेयर लाइक कर दें और अपने कमेंट्स में हमें जरूर बताया करें कि कौन-कौन सी समस्याएं हैं। और अगर आपको पर्सनल काउंसलिंग की भी जरूरत हो तो हमारा जो ऑफिशियल नंबर है nine three five three double zero double zero four one, उसके ऊपर कॉल करके भी हमें बता सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much. Gujarat, हाँ जी मनु शर्मा जी।